तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। लास्ट सेशन में मैंने आपको मौर्य काल का पहला पार्ट पढ़ाया था, उसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा वो कुछ टाइम बाद आएगा, नहीं एक ब्रेक के बाद आएगा, क्योंकि जो जीएस का अगला सेशन आपका रहेगा वो इंडियन पॉलिटी का रहेगा। और जितने भी लोग इसको देख रहे हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इंडियन पॉलिटी यानी भारतीय राज व्यवस्था और संविधान की वीडियो मंडे तक कंप्लीट कर लीजिए ताकि आपको समझने में आसानी हो। ठीक है, सिलेबस वाइज मैं पढ़ाऊंगा और आज से हमारा उत्तराखंड की एक नई सीरीज चलेगी, यानी उत्तराखंड के बारे में अदर चीज़ें। एक हिसाब से अगर आप लोग माने तो उत्तराखंड रियल वाला अब हम पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि हिस्ट्री का पोर्शन तो वो कब बहुत पहले से चला आ रहा था, एक लंबा सेशन उसका रहा हम लोगों का, लेकिन असली उत्तराखंड जो है आज से आप लोगों की वो शुरू करूंगा। सबसे पहले मैं आपको एक उत्तराखंड का बेसिक इंट्रोडक्शन दूंगा, एक सामान्य परिचय उत्तराखंड से आपका करवाऊंगा। उसके बाद कल से आपसे ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अपने पास उत्तराखंड का मैप लेके बैठेंगे, ठीक है। मैप लेने से क्या फ़ायदा होगा, आपको एक तो रटना नहीं पड़ेगा, ईजिली मैं आपको समझा दूंगा क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाएगा वो मैं आपको बता दूंगा। बस आप लोगों से एक अनुरोध है कि आप लोगों को अपने पास उत्तराखंड का मैप रखना है, ठीक है। तो आज के सेशन की मैं शुरुआत करता हूँ। हिस्ट्री वाला जो पोर्शन है वो क्या चलेगा, जो पैटर्न होगा क्लास की, जैसे दो क्लास उत्तराखंड के ज्योग्राफी की या जियोग्राफी की चलेंगी। अब उसके बाद क्या होगा, एक क्लास आपकी उत्तराखंड हिस्ट्री की इसमें भी चलेगी और उसमें क्या पढ़ाऊंगा, जो चीज़ें हमारी छूटी है। जैसे पहला ही चैप्टर है उत्तराखंड का आद्य ऐतिहासिक वाला, जिसमें आप लोग अलग अलग जगहों के बारे में पढ़ते हैं, वो जो पहला चैप्टर है। उसके अलावा उत्तराखंड राज्य निर्माण यानी उत्तराखंड स्टेट आखिर बना तो उसको उसके लिए किस किस स्टेप से हम होकर गुजरे वो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, वो मेरे दिमाग में है और मैं आपको कहाँ पे लाके छोड़ूंगा जब उत्तराखंड राज्य का गठन हो गया था, ठीक है। तो अभी ये मान के चलिए कि उत्तराखंड राज्य का गठन हो गया है, ठीक है। आगे की क्लास में शुरू करता हूँ। देखिए जल्दी से एक मैप बनाइए अपनी कॉपी में, जल्दी से एक मैप बनाइए इस टाइप से उत्तराखंड का, ठीक। उत्तराखंड का मैं आपको एक सामान्य परिचय कराता हूं, आप लोग एक फटाफट एक मैप बना लीजिए उत्तराखंड का, रफ डायग्राम इसको समझ लीजिए, ये आपको समझने में आसानी देगा और मैं आपको इसको गारंटी के साथ कह रहा हूं इजीली उत्तराखंड आपको समझ आ जाएगी, बहुत अच्छी आप लोगों की इसमें क्या हो जाएगी, कमांड हो जाएगी। देखिए स्वाभाविक सी बात है, अलग अलग स्टेट होते हैं, जैसे भारत है, भारत के अलावा वर्ल्ड है, वर्ल्ड के अलग अलग राष्ट्र हैं, सबकी एक स्पेशल यानी एक पर्टिकुलर भौगोलिक लोकेशन यानी फिजिकल लोकेशन होती है कि आखिर वो देश कहाँ पे सिचुएटेड है, ठीक है। उस चीज़ के लिए हम दो चीज़ों का प्रयोग करते हैं, एक अक्षांशीय रेखाएं, एक देशांतरी रेखाएं, ठीक। एक अक्षांश जो आपने देखा होगा ग्लोब पे यूं खींची जाती हैं, देखिए इस प्रकार से जो खींची जाती है, मैंने पहले पढ़ा रखा है ज्योग्राफी के सेशन में, अक्षांश और देशांतर देख लेना, और देशांतर इस प्रकार की लाइन होती है, ठीक है, जो इस प्रकार की खड़ी लाइन होती है। तो इससे इस लोकेशन इनसे हम ये भी ये पता कर लेते हैं कि वो पर्टिकुलर देश जिसके बारे में अक्षांशीय स्थिति बता रखी है और देशांतरी स्थिति बता रखी है, उस वैल्यू से हम ये बता देंगे वो कहाँ पे है, ठीक। तो हमारे देश की भी है, ऐसे ही हमारे राज्य की भी होती है। सबसे पहली चीज़ आपको ये पता होना चाहिए ये कहाँ पे स्थित है, इसका यानी अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार क्या है, ठीक। देखिए नोट करके लिख लीजिए, इसका जो अक्षांशीय विस्तार है हमारे उत्तराखंड राज्य का वो कितना है, 28 डिग्री 43 मिनट, यानी 28 डिग्री 43 मिनट से 31 डिग्री 27 मिनट उत्तरी अक्षांश से। एक रिक्वेस्ट है, हमेशा याद रखना, टोटल पीछे वाला जो शब्द है इसको ध्यान रखना है, उत्तरी अक्षांश लिखा है, दक्षिणी या पूर्वी या पश्चिमी कुछ नहीं लिखा है, ठीक है। यानी ओवरऑल कहने का ये मतलब है उत्तराखंड राज्य उत्तरी अक्षांश पे अवस्थित है, ठीक है। देखिए जैसे ये ग्लोब है, सपोज एक गोला बना दिया मैंने, इस ग्लोब के बीचों बीचों एक लाइन जाती है जिसको बोलते हैं विषुवत रेखा, यानी जीरो डिग्री लाइन, ठीक। इससे जो नॉर्थ की ओर का पोर्शन होगा इसको बोलते हैं उत्तरी अक्षांश, यानी ये वाला पोर्शन, ये टोटल उत्तर की ओर, ठीक है। और इस विषुवत रेखा यानी जीरो डिग्री से जो साउथ का इलाका होगा, दक्षिण का इलाका होगा, उसको बोलते हैं दक्षिणी अक्षांश, ठीक। अब जो आप मैप देखेंगे वर्ल्ड का, तो इस जीरो डिग्री से ऊपर यहाँ कहीं पे देखेंगे आपको भारत की लोकेशन दिखेगी, यानी भारत अपने आप पर टोटली उत्तरी अक्षांश पे क्या है, स्थित है। और उत्तरी अक्षांश के ही एक पोर्शन में अब उत्तराखंड भारत का हिस्सा हुआ, तो स्वाभाविक सी बात है उत्तराखंड भी कहाँ होगा, उत्तरी अक्षांश पे होगा, ठीक। देखिए अगर आपसे पूछता है उत्तराखंड राज्य का अक्षांशीय विस्तार कितना है, आप बताओगे 28 डिग्री 43 मिनट से 31 डिग्री 27 मिनट उत्तरी अक्षांश, उत्तरी अक्षांश लिखा होगा पीछे, याद रखना। अब टोटली उत्तराखंड किस अक्षांश में पूछता है तो उत्तरी अक्षांश, पहली चीज। अब ये इसका मतलब क्या हुआ, आप लोग समझेंगे कि ये क्या है। इसका मतलब देखिए, जो हमारा उत्तराखंड का मैप है, यानी उत्तराखंड के जो फाइनल जो जहां से टच करता होगा सबसे नीचे की ओर, यानी साउथ की ओर जो ये है उत्तराखंड, यहां से लेके इस लाइन से लेके आप मान के चलिए यहाँ पे टच कर रहा ना, और यहाँ जो नॉर्थ की ओर सबसे ऊपर जो लाइन होगी ये ये दोनों की जो लोकेशन है, ये जो इनके बीच यानी जो सबसे नॉर्थ की ओर होगा और जो सबसे साउथ की ओर होगा, इन दोनों के बीच की लोकेशन क्या है, 28 डिग्री 43 मिनट से 31 डिग्री 27 मिनट उत्तरी अक्षांश। यानी यहाँ वाला जो पोर्शन जो उत्तराखंड का, जहां पे उत्तराखंड की बाउंड्री सबसे साउथ में होगी, उस जगह को बोलेंगे 28 डिग्री 43 मिनट से, और जो सबसे नॉर्थ पे उसकी बाउंड्री होगी वो होगी 31 डिग्री 27 मिनट, ठीक है। ये क्या होता है, कैसे होता है, मैं आपको बताऊंगा ज्योग्राफी वाले सेशन में, ठीक। पहली चीज आपको आनी चाहिए अक्षांश क्या होता है उत्तराखंड का, ठीक है। दूसरा देखिए, ग्लोब पे जो लाइनें खींची जाती हैं, काल्पनिक लाइन खींची जाती है जो इस प्रकार से होती है, इसके पश्चिम में भी होंगी, इसके पूर्व में भी होंगी, ठीक है। इनको बोलते हैं देशांतर, और ये किसी भी जगह का समय नापने के लिए होता है, ठीक। यानी अक्षांश से तो आप उस देश की स्थिति यानी भौगोलिक यानी फिजिकल लोकेशन बता सकते हैं, जबकि देशांतरी रेखाएं किसी जगह के समय को बताने का एक माध्यम होती है, ठीक।
तो अब उत्तराखंड है, इसका भी देशांतरी विस्तार होगा। अब देशांतरी विस्तार का मतलब इसके जो सबसे वेस्ट की लाइन है, यानी सबसे वेस्ट में कौन सी लाइन है और सबसे ज्यादा जो ईस्ट पोर्शन होगा वहां से कौन सी लाइन गुजर रही है, उन दोनों के बीच के इलाके को बोलते हैं देशांतरी विस्तार। तो सबसे वेस्ट का मतलब सत्ताईस, seventy seven degree thirty four minute, यानी सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट से इक्यासी डिग्री दो मिनट पूर्वी देशांतर, यानी हमारा उत्तराखंड टोटली देशांतर में पूर्वी देशांतर में, जैसे हमारा देश टोटली पूर्वी देशांतर में है वैसे ही हमारा राज्य भी किस देशांतर में, पूर्वी। अब आप कहोगे सर ये क्या होता है, देखिए ये जैसे मैंने एक लाइन डाली, आप लोगों को यहाँ पे रफली समझा रहा हूँ, ये लाइन डाली, अब ये सपोज एक ग्लोब है, ठीक है, तो यहाँ पे सपोज सेंटर है देशांतर यानी जीरो डिग्री देशांतर, इसके जो ईस्ट की ओर होगा यानी पूर्व की ओर होगा उसको क्या बोलेंगे, पूर्वी देशांतर, और इसके जो वेस्ट की ओर होगा उसको बोलेंगे क्या, पश्चिमी देशांतर। और जो जीरो डिग्री देशांतर है वो ब्रिटेन यानी ग्रीनविच से लिया गया, यानी लंदन से होके, यानी ब्रिटेन के लंदन से होके हम किसको मानते हैं, देशांतरी लाइन को मानते हैं, जीरो डिग्री देशांतर को। उससे जो ईस्ट के कंट्री है उसको बोलते हैं पूर्वी देशांतर, वेस्ट के जो बोलते हैं उसको बोलते हैं पश्चिमी देशांतर। तो इंडिया को देखोगे लंदन के कंपेयर में पूर्व में है, इसीलिए भारत पूर्वी देशांतर में है और उत्तराखंड उसी का हिस्सा है, तो अपने आप में पूर्वी देशांतर। जैसे अक्षांश के ऊपर आपने क्या लिखा, उत्तरी अक्षांश, देशांतर में पूर्वी देशांतर, तो वैल्यू लिख लीजिए। उत्तराखंड के देशांतर की वैल्यू है सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट से इक्यासी डिग्री दो मिनट पूर्वी देशांतर। अब देखिए क्वेश्चन जो अभी मैंने आपको अक्षांशीय विस्तार लिखा रखा है, तो ये पूछ सकता है कि उत्तराखंड का अक्षांशीय विस्तार कितना है, यानी उन दोनों के बीच का गैप भी याद रखना है। और उत्तराखंड का देशांतरी विस्तार में कितना आता है, तो सतहत्तर चौंतीस से इक्यासी दो तक जितना भी होता है उनका गैप भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखिए हर किसी इलाके की किसी भी चीज़ का एक क्षेत्रफल होता है, कितने एरिया में वो कवर हो रखा है। हमारे उत्तराखंड का क्षेत्रफल है तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, यानी five three four eight three square kilometre हमारा क्या है उत्तराखंड का क्षेत्रफल। लिख लीजिए तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर इसका क्या है एरिया है, क्षेत्रफल है। इसकी जो लंबाई है यानी ईस्ट से वेस्ट तक, यानी जो यहाँ से यहाँ तक है वो है three hundred fifty eight kilometre, three hundred fifty eight kilometre, fifty eight, हाँ 85 हो गए, 58 किलोमीटर, ठीक। और इसकी जो चौड़ाई है यूं यहाँ से यहाँ तक वो है 320 किलोमीटर, 320 किलोमीटर, ठीक। अब देखिए जैसे क्षेत्रफल बताया तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, तो पूरे देश में इसकी पोजीशन अभी एटीन्थ नंबर पे आती है, यानी अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर एरिया वाइज अगर उत्तराखंड की रैंक आती है वो है एटीन्थ, ठीक है।
यानी इसका जो क्षेत्रफल है, जैसे सबसे बड़ा सबसे बड़ा क्षेत्रफल है राजस्थान का, सबसे छोटा है गोवा का, वैसे ही हमारे इंडिया के स्टेट का है एटीन्थ पोजीशन पे। और जो पहाड़ी राज्य हैं, यानी जो हिमालयी राज्य, अब हिमालयी राज्य क्या होंगे, आप ऊपर देखना हिमालय, यानी जम्मू कश्मीर से लेके यहाँ जो ये पट्टी है और अरुणाचल प्रदेश तक की, ये सब के सब क्या हैं, पहाड़ी राज्य हैं। उनमें क्या आती है इसकी जो लोकेशन, हिमाचल भी पहाड़ी राज्य है, ठीक है, उनमें फोर्थ पोजिशन पे एज ए एरिया, ठीक। और पहले में कौन है, आंध्रा मतलब अरुणाचल प्रदेश, दूसरे में आसाम और तीसरे में हिमाचल प्रदेश। तो आप लोगों को इतना पता होना चाहिए उत्तराखंड का जो अक्षांशीय विस्तार है, देशांतरी विस्तार है, उत्तराखंड जो क्षेत्रफल है, ईस्ट से वेस्ट कितनी है और वह नॉर्थ से साउथ कितनी है डिस्टेंस, साथ ही साथ एरिया कितना है और इसकी कितने नंबर का ये था, ठीक है। अब देखिए ये जो उत्तराखंड राज्य है, जब आप इसको मैप पे देखोगे तो ये पूरा उत्तराखंड राज्य तेरह जिलों में विभाजित है, आप लोगों को सबको पता है और आएंगे धीरे धीरे डिस्ट्रिक्ट पढ़ाऊंगा मैं आपको। तो इसका जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, दो अंतर्राष्ट्रीय देशों को टच करता है, यानी दो अलग कंट्रीज को टच करता है। एक उसमें चीन का तिब्बती इलाका, इधर लिखा है मैंने, देखिए, यानी जो आप यहाँ चमोली और उत्तरकाशी का इलाका देखेंगे वो किसको टच करता है, चीन के तिब्बत को, ठीक है। और यहाँ हल्का सा पिथौरागढ़ का इलाका जो है पूरा किसको, नेपाल को टच करता है, और नीचे चंपावत का जो इलाका है वो भी किसको करता है, नेपाल को। अभी आप लोग इतना याद रखिए कि दो अंतर्राष्ट्रीय मतलब दूसरे देशों से मिलता है, एक चीन से एक नेपाल से, चीन का यानी तिब्बत वाला, ठीक है। और अदर स्टेट को टच करने की बात आती है तो एक हिमाचल प्रदेश को भी टच करता है, एक ही यूपी को टच करता है, और बीच में भी यूपी का इलाका पड़ता है हरिद्वार वगैरह के, और बताया जाता है कि हल्का सा पोर्शन देहरादून का हरियाणा को भी टच करता है, ठीक है। यानी तीन अदर स्टेट को, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और कुछ इलाका जो बहुत माइनर अमाउंट में टच करता है वो है हरियाणा को, जो कि देहरादून का इलाका टच करता है, ठीक। ये तो था एक बेसिक इंट्रोडक्शन अपने किसके बारे में, मैप के बारे में, मतलब उत्तराखंड के बारे में। तेरह इसमें जिले हैं। अब देखिए जब ये राज्य, मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोग ये मान लें कि हमारे राज्य गठन को स्वीकृति मिल चुकी है, यानी राज्य का गठन हो रहा है, वो कैसे हुआ क्या हुआ वो मैं हिस्ट्री वाले सेक्शन में आपको इसका पढ़ाऊंगा, ठीक। अब ये तो आप लोगों का एक बेसिक आइडिया था। अब हम आते हैं, ये मान के मैं चल रहा हूं कि आप लोग ये हम आप लोगों को ये समझ आ रहा है कि उत्तराखंड राज्य का गठन हो चुका है। बाकी का जो पोर्शन होगा वो मैं आपको उत्तराखंड के इतिहास में जब राज्य गठन की प्रोसेस पढ़ाऊंगा, राज्य निर्माण के लिए जो आंदोलन थे वहां जब मैं आऊंगा वो आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आता है कि इस राज्य का गठन कब हुआ था। ये सबको आता है, बच्चे बच्चे को आता है। राज्य स्थापना दिवस भी आप लोग मनाते हैं। तो हमारे राज्य का गठन कब हुआ था, नौ नवंबर सन दो हज़ार को, ठीक।
और ये जो 9 नवंबर 2000 को हुआ था, ये भारतीय संघ का कौन सा राज्य था? ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन्थ, ठीक है, ट्वेंटी सेवन्थ, यानी भारत का एक कौन सा राज्य था गठन के क्रम में? 27वें नंबर का ये राज्य गठन हुआ था। अब देखिए किसी भी राज्य का जब गठन होता है तो उसके लिए क्या होती है, पार्लियामेंट में एक प्रोसेस होती है। पार्लियामेंट के दो हाउस होते हैं, मैं पॉलिटी में पढ़ाऊंगा, लोअर हाउस और upper house. Lower house Lok Sabha, जहां पे आप लोग सीधे अपने सांसदों को चुन के भेजते हैं। अपर हाउस राज्यसभा, जहां हम लोग डायरेक्ट वोट नहीं करते हैं, वो हमारे जो चुने हुए प्रतिनिधि यानी विधायकगण जो हैं वो लोग उनको चुनते हैं, ठीक है। तो राज्य गठन के लिए संसद में एक प्रोसेस चलती है, दोनों सदन पास करते हैं, राष्ट्रपति उस पर साइन करता है, उसके बाद ऑफिशियली अनाउंसमेंट हो जाता है कि इस राज्य का गठन हो गया। तो हमारा जब राज्य बना, इसके लिए भी क्या होगा, लोकसभा ने पास किया होगा। अब वो प्रोसेस क्या थी मैं आपको पॉलिटी के सेशन में पढ़ाऊंगा, क्या राज्य गठन का तरीका होता है, ठीक है। देखिए जब पास हुआ होगा तो लोकसभा ने इसको पास किया 1 अगस्त सन 2000 को, ठीक है। यानी लोकसभा ने इसको कब पास किया? 1 अगस्त सन 2000 को। ये आपको आना चाहिए। यानी उत्तराखंड राज्य निर्माण विधेयक लोकसभा द्वारा कब पारित किया गया पूछता है, उत्तराखंड राज्य निर्माण विधेयक लोकसभा द्वारा 1 अगस्त 2000। जब लोअर हाउस ने पास किया तो अपर हाउस में गया होगा, तो अपर हाउस ने कब किया, यानी राज्यसभा ने, राज्यसभा ने 10 अगस्त, 10 अगस्त सन 2000, ठीक है। और आप लोगों को पता होगा कोई भी चीज कानून कब बनती है, अमली जामा कब पहनाया जाता है, जब सेंटर पे उस पर राष्ट्रपति के साइन हो जाते हैं और राज्यों में राज्यपाल के साइन होते हैं तो उसको कानून बन जाता है, ठीक है। तो राष्ट्रपति ने इस विधेयक पे, इस बिल पे भी साइन किया होगा, तो जो राष्ट्रपति के साइन थे वो कब थे? राष्ट्रपति, ठीक है, ये कब किए गए थे? 28 अगस्त सन 2000, ठीक है। यानी इन तीनों प्रोसेस से जानने के बाद हमारा राज्य फाइनली क्या हो गया, अस्तित्व में आ गया, ठीक। और 9 नवंबर 2000 को इसका क्या कर दिया गया, गठन कर दिया गया। अब देखिए जब राष्ट्रपति थे कोई तो व्यक्ति होगा जिसने साइन किए होंगे, हो सकता है क्वेश्चन इस बार यही पूछे उत्तराखंड राज्य निर्माण विधेयक पे राष्ट्रपति किसने साइन किया, ठीक है, उनका नाम था के आर नारायणन, ठीक है। क्या था? के आर नारायण, ठीक है। के आर नारायण कौन थे उस टाइम? भारत के प्रेसिडेंट हुआ करते थे, राष्ट्रपति, और हमारे राज्य का क्या हो गया था, गठन हो गया था, आप लोग ये मानते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा जो इसमें अदर फैक्ट आते हैं, एक बेसिक इंट्रोडक्शन, उसके बाद आप लोग कल से मैप लेके बैठेंगे उत्तराखंड की जियोग्राफी, उत्तराखंड के जिले में जरूर पढ़ाऊंगा, थोड़ा सा वेट, डायरेक्ट जिले शुरू करने से पहले एक बेसिक आइडिया तो होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। जो राज्य था ये ट्वेंटी सेवन्थ पोजीशन में था, पर्वतीय राज्य में इसका क्रम था ग्यारह, ठीक है। यानी जैसे जो हिमालयी राज्य थे जिनका गठन हो चुका था उससे पहले, उनमें उत्तराखंड कौन था, इलेवंथ था। और जिसने ये सीरीज नहीं पढ़ी है, पॉलिटी के सेशन में जाके राज्य व्यवस्था का पोर्शन है प्ले लिस्ट में, उसमें राज्यों का गठन पढ़ लीजिए आप, ठीक है। यानी पर्वतीय राज्य में इसका क्रम क्या था, ग्यारहवें नंबर का ये राज्य हुआ करता था, ठीक।
इसका नाम पहले आप सबको पता है उत्तरांचल था, जो कि बाद में क्या कर दिया गया, उत्तराखंड। और उत्तराखंड कब किया गया, 1 जनवरी सब 2000 को, ठीक है। यानी अगर आपसे पूछता है 2007 को, यानी अगर आपसे पूछता है कि उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कब किया गया, आप बताओगे फर्स्ट जैन, यानी 1 जनवरी सन 2007 को, ठीक। यानी 1 जनवरी सन 2007 को उत्तरांचल का नाम क्या हो गया था, उत्तराखंड हो गया। यानी 31 दिसंबर 2006 तक इसका नाम क्या था, उत्तरांचल ही था। अब इसकी जो राजधानी है आप सबको पता है स्थायी नहीं है अभी तक, अस्थायी राजधानी इसकी कहाँ है, देहरादून है। और राजधानी को लेकर विभिन्न समितियां बनी थी, वो मैं आपको राज्य निर्माण के समय पढ़ाऊंगा, ठीक है। इसकी जो राजधानी है वो है अस्थायी राजधानी, ठीक है, नॉन परमानेंट जिसको कहते हैं, वो है देहरादून में, देहरादून। और आप लोगों को अभी अभी आपने न्यूज़पेपर में सुना होगा सन 2000 मतलब 20 के अखबारों में बहुत आया था, गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी उत्तराखंड ने बना दी है, और जिसकी घोषणा कब हुई थी, 4 मार्च सन 2020 को गैरसैंण को किसकी घोषणा की गई थी, ग्रीष्मकालीन राजधानी, ठीक है। गैरसैंण को क्या बनाया गया, गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी की घोषणा हुई है अभी, ठीक है, ग्रीष्मकालीन राजधानी। अब देखो ग्रीष्मकालीन तो बन गई, 4 मार्च 2000 को घोषणा की, लेकिन राज्यपाल जब तक इसमें अनुमोदन नहीं देगा तब तक ये नहीं माना जाएगा। यानी जब राज्यपाल महोदया ने इसको अनुमोदित किया तब ऑफिशियली क्या होगी, हमारे राज्य उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी को गैरसैंण में बना दिया गया और उसका नोटिफिकेशन जारी हुआ था 8 जून सन 2020 को, ठीक है। यानी 8 जून 2020 को गैरसैंण को इसकी ग्रीष्मकालीन राजधानी उत्तराखंड की क्या कर दिया गया, बना दिया गया, ठीक है। ये तो किसके बारे में थे, आपका फैक्ट राजधानी वगैरह के बारे में थे। अब देखिए एक बेसिक होता है किसी भी स्टेट का, राजकीय पुष्प, राजकीय पक्षी, ये क्या होता है जिसको ऑफिशियली गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया होता है, बनाया होता है। तो इसकी जो राजकीय भाषा है वो है हिंदी, ठीक। हमारे राज्य की राजकीय भाषा क्या है, राजकीय भाषा ये है हिंदी, ठीक है। और दूसरी राजकीय भाषा, यानी इसकी दो राजकीय भाषाएं याद रखना, उत्तराखंड की राज्य की दूसरी राजकीय भाषा कौन है, संस्कृत, यानी सेकंड कौन सी है, दूसरी संस्कृत। और ये कब जारी हुई थी, 2010 में, ठीक। संस्कृत को 2010 में द्वितीय राजभाषा का उत्तराखंड ने क्या दिया था, दर्जा दिया था। ये पेपर में आता है, उत्तराखंड में संस्कृत को द्वितीय राजभाषा का दर्जा कब दिया गया, सन 2010 में, जो कि जनवरी जनवरी 2010 में इसका क्या किया गया था, अनाउंसमेंट किया गया था। अब देखिए राजकीय चिन्ह भी होगा, राजकीय जैसे आपने भाषा सुन ली, कोई ना कोई राजकीय चिन्ह भी होगा। इसका राजकीय चिन्ह क्या है, आप गोलाकार मुद्रा में एक मतलब तीन प्रकार के पर्वत चोटियां देखेंगे आप, ठीक है। गोलाकार मुद्रा में तीन पर्वत चोटियां देखेंगे और उसमें गंगा की चार लहरें आपको दिखती हैं, ठीक, और बीच में एक अशोक का लाट दिखेगा, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, और जिसको ये देखना है, फिगर देखना है इसका, आप लोग नेट में सर्च कीजिए उत्तराखंड राजकीय चिन्ह, इमेज जो आएगी उसको आप बंद कर देना, ठीक। तो राजकीय चिन्ह है लिखना आप इसका, राजकीय चिन्ह, ठीक है। राजकीय चिन्ह क्या है इसका? एक गोलाकार मतलब मुद्रा में गोलाकार शेप लगा लीजिए आप उसको, उसमें तीन क्या दिखा रखी हैं? पर्वत चोटियां, ठीक। गोलाकार तीन पर्वत चोटियां हैं। कितनी पर्वत चोटियां पूछते हैं तो तीन पर्वत, ठीक है। और गंगा की कितनी लहरें दिखाई हैं? चार। चार लहरें किसकी हैं? गंगा की। और बीच में एक अशोक का क्या दिखा रखा है? अशोक का साइन देखा होगा आपने, अशोक का लाट बोलते हैं उसको, ठीक है। अशोक का लाट जो शेर टाइप का दिखता है आप लोगों को ना, वो है अशोक का लाट, ठीक। अब इसको देखोगे कुछ इस टाइप का दिखेगा, जैसे ऐसे ऐसे इस टाइप से, यहाँ से, और यहाँ पे आपको अशोक का लाट टाइप का दिखेगा, और यहाँ आपको गंगा की चार लहरें दिखेंगी, ठीक है। यहाँ उत्तराखंड शासन लिखा होता है, बहुत जगह आपने देखा होगा उत्तराखंड सरकार, उत्तराखंड शासन, इस प्रकार का आप लोग इसको नेट में देख लेना, ठीक है। ये तो इसका क्या था, राजकीय चिन्ह हुआ करता है, ठीक, ये पता होना चाहिए आपको। पशु क्या है इसका? कस्तूरी मृग, सबको पता है। कस्तूरी मृग के बारे में जब आएंगे मैं आपको पढ़ाऊंगा। और पक्षी क्या है? मोनाल है, ठीक। पशु क्या है? बहुत हाइट वाले इलाके में मिलता है, ठीक है। कस्तूरी मृग है, ठीक। पक्षी क्या है? मोनाल है। और वृक्ष क्या है? बुरांस है। हमारे राज्य का राजकीय वृक्ष क्या है पूछता है तो बुरांस है, ठीक है। ये आप लोगों को पता होना चाहिए। पशु क्या है, पक्षी क्या है, वृक्ष क्या है, ये सबको पता होना चाहिए। और पुष्प अगर आपसे पूछता है तो वह है ब्रह्म कमल। पुष्प क्या है, ये जब इसके बारे में आपको पढ़ाऊंगा तब मैं इस पे आऊंगा, ठीक है। ये नॉर्मल चीज बता रहा हूं आपको। ब्रह्म कमल जो कि स्थानीय भाषा में क्या कहलाता है? कौल पदम, कौल पद्म, ठीक है, या कौल पद्म जो भी कहते हैं, ठीक। ये स्थानीय भाषा में इसका नाम है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये सबके सब नोट कर लीजिए। अब देखिए कुछ अलग-अलग स्टेट का कोई ना कोई खेल होता है, किसी का हॉकी, किसी का फुटबॉल, किसी का क्रिकेट, किसी का कबड्डी, किसी का खो-खो। हमारे राज्य का भी एक राजकीय खेल है जिसका नाम है फुटबॉल, ठीक है। राजकीय खेल क्या है हमारा? फुटबॉल। और कब अनाउंसमेंट हुआ था? 2011 में, ठीक है, जिसको राज्य खेल कह सकते हैं आप, या राजकीय खेल जो भी कहते हैं, ठीक है। राज्य खेल हमारा क्या है? फुटबॉल है, जो कि 2011 में इसको क्या किया गया था? बनाया गया था। फुटबॉल को राज्य का खेल बनाया गया था, ठीक है। राज्य का कोई ना कोई कल्चर के हिसाब से वाद्य वगैरह भी होगा जिसको बजाते हैं। वाद्य यंत्र अलग-अलग प्रकार के होते हैं, ढोल होता है, दमुआ होता है। तो राज, हमारा राज्य वाद्य जो है वो क्या है? ढोल है, ठीक है। राज्य वाद्य क्या है और ये कब बनाया गया था? 2015 में, ठीक है। राज्य वाद्य क्या है? ढोल। अब राज की गीत वगैरह वो सब आएगा, ठीक है। वो हेमंत बिष्ट में ने लिखा है, आप लोगों को पता होगा। राज्य वाद्य क्या है हमारा? ढोल है। इसके अलावा एक राज्य की तितली होती है जिसको बोला जाता है कॉमन पिकाक, यानी कॉमन तितली, ठीक है। राज्य तितली क्या है? कॉमन पिकाक लिख लीजिए। राज्य तितली, ये कौन सी है? कॉमन पिकाक, ठीक है। कॉमन पिकाक क्या है? राज्य तितली है। इसको कब से बनाया गया? 2016 से इसको बनाया गया, ठीक। अब देखिए जैसे हमारा राज्य है, अब ये तो एक नॉर्मल जानकारी थी, इसमें कुछ ना कुछ मंडल होते हैं, ठीक है। मंडल मतलब जैसे जोन टाइप का आप मान लीजिए, हमारे राज्य में दो मंडल हैं, एक को बोलते हैं कुमाऊं मंडल, एक को बोलते हैं गढ़वाल मंडल, ठीक है। जो पूरा उत्तराखंड स्टेट है, अगर आपने ऐसे देखेंगे तो इसके दो मंडल है, एक कुमाऊं मंडल, एक गढ़वाल मंडल, एक कुमाऊं मंडल, ठीक है। अब इस कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल में जिलों की संख्या आपको पता होगा, गढ़वाल मंडल में है अपने आप में सात जिले और कुमाऊं मंडल में है छह जिले, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन क्या पूछता है, कुमाऊं मंडल की स्थापना कब हुई थी, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना 1854। कुमाऊं मंडल की स्थापना लिख लीजिए, कुमाऊं मंडल कब हुई थी? 1854। और जबकि गढ़वाल मंडल की कब हुई थी? 1969, कहीं 68 भी दिखा होगा आपको, ठीक है। कुमाऊं मंडल की कब हुई थी? 1854। गढ़वाल मंडल की कब हुई थी? 1969। ये तो क्या थे मंडल के बारे में, ठीक है। अब देखिए उत्तराखंड राज्य के कुछ अदर फैक्ट। देखिए जो तेरह जिले हैं वो कब स्थापित हुए थे वो लिख लेते हैं, ठीक है। अब वो जिले कब बने थे वो अलग बात है, पहले एक प्रकार का स्थापना है, ठीक है। देखिए अगर आपको पूछता है कि दून की स्थापना कब हुई थी, देहरादून जिसको कहते हैं, वो थी 1870। ये जिला कब बना था ये बात की बात है, जब मैं देहरादून में आऊंगा आप लोगों को पता भी होगा, ठीक है। दूसरा लिख लीजिए आप लोग देहरादून के बाद पौड़ी 1840, अल्मोड़ा लिख लीजिए प्लस नैनीताल, ठीक है, दोनों नैनीताल, ये हुए थे 1891। ये ऐसे ही आप लोग एक बार सीरीज से इसको आप लोग ने लिखना है, ठीक है। उसके बाद आप लोग लिख लीजिए टिहरी 1949, जब टिहरी रियासत का भारत में विलय कर दिया गया था, ठीक है। टिहरी के बाद तीन जिले थे जो सात बने थे, उसमें एक का नाम लिख लीजिए पिथौरागढ़, एक का नाम लिख लीजिए उत्तरकाशी और एक का लिख लीजिए चमोली, ठीक है। क्या क्या लिखेंगे? पिथौरागढ़, उत्तरकाशी और चमोली, पीयूसी लिख दिया, ठीक है। पिथौरागढ़, उत्तरकाशी और चमोली ये कब हुए थे? 1960। डेट भी लिख लेना है, ठीक है, शायद 24 फरवरी के आसपास इसकी डेट है, 24 फरवरी के आसपास कंफर्म कर लेना, 1960 में इन जिलों का गठन हुआ था। उसके बाद जो अगला डिस्ट्रिक्ट हुआ था जिसका गठन हुआ था वो था हरिद्वार। हरिद्वार कब बना था? 1988, ठीक है। और उसके बाद लिख लीजिए आप यूएस नगर, यूएस नगर 1995, ठीक। उसके बाद लिख लीजिए चम, आपका तीन डिस्ट्रिक्ट साथ साथ बने थे, एक चंपावत, एक रुद्रप्रयाग और एक बागेश्वर। सबसे पहले लिख लीजिए रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर, साथ लिखना है, ठीक है। रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर, ये हुए थे 1997 में, ठीक है। धीरे धीरे देखिए हम लोग वहां पहुंच रहे हैं जब हम डिस्ट्रिक्ट की सीरीज शुरू करेंगे। जब आपको एक बेसिक आइडिया पता होगा तभी तो आप जिलों की सीरीज पढ़ेंगे, ठीक है। ये आप लोग इसको नोट कर लीजिए जल्दी से, ठीक। अब देखिए इतना सब कुछ होने के बाद राज्यों का आपने ये सॉरी जिलों के गठन का पढ़ दिया, यहाँ कुछ विधानसभा सीटों के बारे में आपको बताता हूँ। लेकिन इससे पहले एक चीज़ याद रखना, इसमें दो जिले ऐसे हैं जिनका मुख्यालय उनके अपने नाम पे नहीं है, यानी एक चमोली का मुख्यालय चमोली में न होकर गोपेश्वर में है, ठीक है, ये याद रखना। दूसरा उधम सिंह नगर का मुख्यालय रुद्रपुर में है, ये याद रखना। बाकी उन्हीं के नाम पे उनका मुख्यालय, यानी चमोली का मुख्यालय पूछता है वो है गोपेश्वर, ठीक। और दूसरा यूएस नगर का पूछता है, ये है रुद्रपुर में इसका मुख्यालय, जिला मुख्यालय, ठीक है। अब बाकी का तो क्या है उन्हीं के नाम पे, पिथौरागढ़ का पिथौरागढ़, ये वो सब। अब देखिए आप लोग सब जानते हैं कोई ना कोई जैसे राज्य होता है इसके पास क्या होती है, विधानसभा होती है, ठीक है। विधानसभा, विधान परिषद क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, पॉलिटी के सेशन में सारा समझाऊंगा, टेंशन मत लो। विधानसभा होती है, वहाँ विधानसभा में हम लोग मेंबर चुन के भेजते हैं, हम वोट करते हैं, तो कुछ नंबर ऑफ सीट होती हैं। तो उत्तराखंड विधानसभा में कितनी सीटें हैं पूछते हैं, विधानसभा की सीटें कितनी हैं उत्तराखंड में पूछते हैं, तो 70, ठीक है। जो आप विधायक जिसको कहते हो, विधायक चुन के भेजते हो, 70 लोगों को हम यहाँ से भेजते हैं और इसमें एक मनोनीत होता है जिसको एंग्लो इंडियन कहते हैं, ठीक। और मुझे कमेंट करके सब लोग बताएंगे वर्तमान में उत्तराखंड विधानसभा का मनोनीत यानी एंग्लो इंडियन सदस्य कौन है, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। इस विधानसभा सीटों में आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो पहले था यानी उत्तराखंड राज्य नहीं बना था उससे पहले कितनी सीटें थी उत्तराखंड के लिए, 22 सीटें थी, ठीक है। कितनी थी, 22 सीटें, यानी पहले इसमें कितनी सीटें थी, 22। उसके बाद परिसीमन होता है, एक परिसीमन आयोग होता है इलेक्शन कमीशन का सहयोगी जिसको आप लोग कह सकते हैं, वो क्या करता है हर 5 5 7 7 8 8 जितने साल में भी उसका गठन किया जाए सीमाओं का दोबारा निर्धारण करता है कि ये कौन सी सीट आएगी, जनरल आएगी, एससी आएगी, एसटी आएगी, वोटर कि, कौन सा होगा, किस क्षेत्र को काट के दूसरी विधानसभा बनानी है, किन दोनों को मर्ज करना है, कुछ इस टाइप के रिकमेंडेशन करता है। तो जो सत्तर दो हज़ार दो और दो हज़ार दो हज़ार एक और दो हज़ार आठ, 2001 और 2008 के बाद जो परिसीमन हुआ था उत्तराखंड राज्य का, उसके बाद क्या हुआ था, परिसीमन के बाद 2001 और 2000 मतलब 8 के बाद जो परिसीमन हुआ था उसके बाद सीटों का संख्या कितनी होगी, 70 हो गई। आप लोगों को ये पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए विधानसभा की सीटें जो हैं वो 70 हैं, उसमें से एससी के लिए जो सीटें दी गई हैं वो दी गई हैं 13 सीटें और एसटी के लिए यानी शेड्यूल कास्ट के लिए दी गई हैं 2 सीटें, ठीक है। तो अगर आपसे पूछता है उत्तराखंड विधानसभा में शेड्यूल कास्ट के लिए कितनी सीटें हैं, 13 सीटें, और उत्तराखंड विधानसभा में एसटी के लिए कितनी सीटें हैं, 2 सीटें। ये क्वेश्चन पेपर में आता है, ठीक है। यानी टोटल 15 सीटें यहाँ पे क्या है, रिजर्व है आउट ऑफ 70। और ये 2 सीटें जो शेड्यूल ट्राइब के लिए यानी जनजाति के लिए कौन कौन सी, एक चकराता है, चकराता विधानसभा जिसको बोलते हैं, दूसरे नानकमत्ता, ठीक, चकराता विधानसभा पड़ती है देहरादून में और नानक मत्ता पड़ता है यूएस नगर में, ठीक है, यूएस नगर में। ये दो सीटें क्या है, एसटी यानी शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए रिजर्व हैं, जबकि तेरह सीटें किसके लिए हैं, एससी यानी शेड्यूल्ड कास्ट के लिए हैं, जिसमें से सर्वाधिक कहाँ है, हरिद्वार में, ठीक है। हरिद्वार में कितनी है रिजर्व सीटें विधानसभा की, तीन सीटें हैं, ठीक है। और उन तीन का नाम आपको बताता हूं। एक का नाम लिख लीजिए आप भगवानपुर, एक का नाम लिख लीजिए, मतलब ऐसी है, भगवानपुर है, झबरे जबरेड़ा है और ज्वालापुर है, ठीक है। हरिद्वार में कितनी है, तीन है। कौन कौन सी, ज्वालापुर, झबरेड़ा, झबरेड़ा और भगवानपुर। भगवानपुर, ये तीन के तीन सीटें रिजर्व सीटें हैं जहां पे एससी कैंडिडेट चुन के आता है। सर्वाधिक एससी की सीटें पूछता है तो हरिद्वार में तीन, बाकी के जिलों में एक एक सीटें हैं, सिर्फ चंपावत में नहीं। यानी जो चंपावत का इलाका है, चंपावत डिस्ट्रिक्ट है, वहां शेड्यूल कास्ट के लिए कोई सीट रिजर्व नहीं है, जबकि अदर डिस्ट्रिक्ट जो है उत्तराखंड के, वहां सब जगह एक एक है। तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए, इस बार क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है, निम्नलिखित में से कौन सी सीट एक अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है या निम्नलिखित में से कौन सी आरक्षित सीट नहीं है, इस टाइप से क्वेश्चन, ठीक है। झबरेड़ा, ज्वालापुर और भगवानपुर हरिद्वार की तीन है, बाकी एक एक का नाम लिख लीजिए। देखिए एक सीट है बागेश्वर की, यानी जो बागेश्वर विधानसभा है वो अपने आप में क्या है, एक रिजर्व सीट है, ठीक है, बागेश्वर से। पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में है गंगोलीहाट की सीट, गंगोलीहाट की, ये भी अपने आप में रिजर्व सीट है। अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में सोमेश्वर की सीट क्या है, अपने आप में रिजर्व है, सोमेश्वर, तीन हो गए, ठीक है। नैनीताल में स्वयं नैनीताल क्या है, रिजर्व सीट है विधानसभा की, नैनीताल, चार हो गए, ठीक। उधम सिंह नगर में क्या है आपका, बाजपुर, ठीक है, बाजपुर की सीट भी क्या है, एससी के लिए रिजर्व है। इसके अलावा देहरादून में अगर आप आएंगे तो देहरादून में राजपुर की सीट क्या है, अपने आप में रिजर्व है, राजपुर। ये सब लिखते भी रहना, ठीक है, ब्रैकेट में कौन कौन से नाम ले रहा हूं। अब आता है कुछ जैसे टिहरी है, पौड़ी है, पौड़ी भी अपने आप में रिजर्व सीट है, ठीक है, पौड़ी का नाम भी लिख लीजिए आप यहाँ, पौड़ी, ठीक, पौड़ी। चमोली के अंदर शायद संभवतः थराली नाम की सीट कहाँ है, चमोली के अंदर है, थराली, हाँ थराली ही है, ठीक है, थराली सीट भी क्या है अपने आप में रिजर्व है। एक टिहरी के अंदर आप लोग लिख लीजिए, टिहरी के अंदर जो है धनसारी नाम की सीट क्या है अपने आप में रिजर्व है, क्या लिखेंगे, धन सारी, ठीक है। तो देख लीजिए कितने हो गए, थराली, धनसारी, बाजपुर, पौड़ी, नैनीताल, सोमेश्वर, राजपुर, गंगोलीहाट और बागेश्वर, ये अपने आप में क्या है, सीटें रिजर्व हैं। और उत्तरकाशी में जो सीट पड़ती है रिजर्व वो है पुरोला, और इतना आपको आना चाहिए, ठीक है। पुरोला सीट कहाँ है, उत्तरकाशी में। और हरिद्वार की मैंने आपको तीन बता दिए। तो इस बार क्वेश्चन इससे आ सकता है कि कौन सी सीट अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है, कौन सी नहीं है, तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए। ग्यारह सीटें और मतलब वो टोटल मिला के पंद्रह सीटें होंगी, ठीक है, तेरह एससी के लिए, दो एसटी के लिए, ठीक। इसको आप लोग क्या करेंगे, नोट करेंगे। अब देखिए लोकसभा की कितनी सीटें हैं यहाँ। लोकसभा मतलब जहां पे हम लोग सीधे सांसद चुनते हैं, जो केंद्र में भेजते हैं संसद में। लोकसभा के यहाँ पे पांच सीटें उत्तराखंड में, ठीक है, पांच लोकसभा सीटें लिख लीजिए, अल्मोड़ा, नैनीताल, टिहरी, पौड़ी और हरिद्वार, जिनमें से अल्मोड़ा की सीट क्या है अपने आप में आरक्षित है, यानी रिजर्व सीट है, ठीक है, अभी वर्तमान समय में। और सांसदों के नाम हम अभी इतने पेपर में पूछता ही नहीं है, ठीक है। पाँच सीटें क्या है लोकसभा की, कितनी सीटें उत्तराखंड से? पाँच सीटें। कौन कौन सी लोकसभा सीट है? अल्मोड़ा, नैनीताल, टिहरी, पौड़ी और हरिद्वार। और अल्मोड़ा की सीट क्या है? आरक्षित। तो ऐसी ही जैसे राज्यसभा होता है, जो अपर हाउस होता है, वहां पे भी लोग चुन के भेजते हैं, यानी लोग नहीं चुनते हैं, विधायक हमारे चुन के उनको भेजते हैं, क्योंकि हर स्टेट के लिए एक नंबर ऑफ सीट फिक्स्ड है, ठीक है, उनकी जनसंख्या के अकॉर्डिंग। तो हमारे उत्तराखंड के लिए तीन सीटें किसकी हैं? राज्यसभा की। राज्यसभा की उत्तराखंड के लिए कितनी सीटें अगर आपसे पूछते हैं तो वह है अपने आप में तीन सीटें। अब देखिए इतना तो आज के सेशन के लिए था, कुछ चीजें और बताता हूं। नंबर ऑफ तहसील लिख लीजिए, ठीक है, तहसीलें कितनी हैं यहाँ? एक सौ दस, एक सौ दस क्या है यहाँ तहसीलें हैं, ठीक है। और तहसील सर्वाधिक तहसीलें हैं, कुछ चार पांच डिस्ट्रिक्ट बताता हूँ, इसमें एक सौ बारह बारह तहसील हैं, ठीक है। उनमें से एक आप लिख लीजिए पिथौरागढ़ तहसील का नाम, जहां बाहर है, अल्मोड़ा तहसील का नाम लिख लीजिए, एक तो लिख लीजिए आप चमोली और एक पौड़ी, ठीक। क्या क्या लिखेंगे बारह सीटों में? अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, चमोली और पौड़ी, ठीक है। अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, चमोली और पौड़ी में बार बार सीटें हैं, मतलब बार बार तहसीलें हैं, ट्वेल्व ट्वेल्व। और सबसे जो कम तहसीलें हैं वो दो तीन डिस्ट्रिक्ट हैं सबसे कम तहसीलों में। एक उसमें क्या आता है आपका रुद्रप्रयाग है, और एक क्या आता है आपका दूसरा बागेश्वर, रुद्रप्रयाग, सॉरी रुद्रप्रयाग और हरिद्वार है, ठीक है, हरिद्वार। यहाँ पे सिर्फ कितनी है? चार चार तहसीलें हैं। रुद्रप्रयाग और हरिद्वार में चार चार तहसीलें हैं, बाकी सर्वाधिक बारह तहसीलें इनमें हैं, बाकी नंबर ऑफ वो कितना है उससे आपका कोई ध्यान नहीं करना है, ठीक है। अब देख दीजिए इसके अलावा जो आप लोगों की निगम है, नगर निगमों का नंबर है वो है आठ है। निगम कितना है? आठ है, ठीक है। टिहरी में भी बारह सीटें हैं, ठीक है। एक चीज याद रखना, टिहरी में भी आपका बारह वो है क्या तहसीलें हैं, वो भी आप लोगों को याद रखना है। टिहरी के अंदर भी बारह तहसीलें हैं। नगर निगमों की संख्या पूछता है तो आपको आठ है। कितने नगर निगम है यहाँ? आठ हैं। पहले छह थे, दो रिसेंटली बना रखे हैं, एक है कोटद्वार, एक है ऋषिकेश, ये नए बने हैं। और पहले से कौन था? देहरादून था एक, हरिद्वार था दो, हल्द्वानी था तीन, काशीपुर था चार, रुड़की था पांच और रुद्रपुर था छह। इन छह के नाम दो नए जुड़े हैं इसमें, एक जुड़ा है ऋषिकेश, एक जुड़ा है कोटद्वार। तो नगर निगम कितने हैं? आठ हैं, ठीक है। और नगर पंचायत, नगर पालिका कितनी है? नगर पालिका परिषद कितनी है? फोर्टी वन है, ठीक है। नगर पालिका परिषद भी आप लोगों को बताना चाहिए कितनी है, फोर्टी वन है। और छावनी परिषद कितनी है?
छावनी परिषद भी लिख लीजिए, नौ यहाँ पे के हैं उत्तराखंड राज्य में छावनी परिषद है, यानी जो आर्मी का इलाका होता है उसको बोलते हैं छावनी परिषद है। और लास्ट पॉइंट लिख लीजिए, नंबर ऑफ ब्लॉक 95 यहाँ पे ब्लॉक है, सर्वाधिक ब्लॉक पौड़ी में है 15 और सबसे कम ब्लॉक बागेश्वर और रुद्रप्रयाग में तीन तीन है, ठीक है। ब्लॉक कितने हैं यहाँ 95 और सर्वाधिक 15 किसमें है, पौड़ी में, और सबसे कम जो है ब्लॉक एक तो बागेश्वर एक रुद्रप्रयाग, यहाँ कितनी है तीन तीन, ठीक है, पौड़ी में पंद्रह। ये तो था आप लोगों का एक बेसिक आइडिया उत्तराखंड के बारे में, ठीक है। अगली जो क्लासेज आएंगी उत्तराखंड की वो उत्तराखंड की ज्योग्राफी शुरू हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि उत्तराखंड का मैप आप लोगों के पास होगा, विथ मैप आप लोगों को मैं यहाँ से उत्तराखंड का भूगोल पढ़ाऊंगा। फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए टेक केयर, thank you.